हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम जानेंगे एक ऐसी ट्रेवलर के बारे में जो समुंदर के रास्ते आर्थ का चक्कर लगाने वाला पहला इनसान था तो चलिए देखते हैं कि आकिर इसकी जर्नी कितनी रोमान चकती तो मूवी की शुरू में हम एक सेलर एलकैनो को देखते हैं जो यंग होने के साथ सा थोड़ा लापरवाबी है वो हमेशा से एक काम्याब कैप्टन बनना चाहता था लेकिन शिप के नाम पर उसके पास बस एक छोटी सी बोट है और इसी से वो अपना गुजारा चलाता है आज भी वो एक रोयल एडवोकेट को लेकर सेविल सिटी की ओर जा रहा है लेकिन वो उनकी बोट की हालत देखकर बहुत डरा हुआ होता है और कहता है कि तुमें हायर करना मेरी सबसे बड़ी गलती थी आगे का सीन सेविल सिटी का है जहां में एक फेमस एक्सप्लोरर मैजलीन को देखते हैं कहा जाता है कि वो दुनिया का सबसे अच्छा सेलर है और उसके पास एक ऐसा मैप है जिससे वो समूंदर के सबी रास्ते जानता है आज वो अपनी एक नई जर्नी स्टार्ट करने वाला है जिसमें वो मालुकू आइलेंड से मसाले खरीद कर लाएंगे और यहां वो अपने शिप्स के लिए नई सेलर्स टून रहा है वो अपने लोगों से जल्दी करने को कहता है लेकिन पता चलता है कि वो सब उस रोयल एड़ोकेट का वेट कर रहे है क्योंकि वही है जो सेलर्स के कॉंट्रेक को साइन करवाने वाला है तब ही पोर्ट पर एक दूसरा शिप आकर रुपता है जो असल में पोर्चुगल के अमबेसरे अलबेरो का शिप है और वो मेजलेन को वोन करता है कि तुम इस जर्नी पर नहीं जा सकते वो बताता है कि मालकु जाने वाला रास्ता पोर्चुगल में पड़ता है और वहां से सिर्फ हमारे शिप ही गुजर सकते है दूसरे कैप्टल्स को ये बात बिलकुल पसंद नहीं आती क्योंकि इसका फायदा उठाकर पोर्चुगल वाले मसालों को दूगने रेट पर बेचते हैं और दूसरे मर्चंट्स को बिलकुल मोका नहीं मिलता तब मेजलेन कहता है कि अगर ऐसा है तो मीस्ट की बजाए वैस से मालकु जाएंगे और ये सुनकर सबी सेलर परिशान हो जाते हैं क्योंकि आज तक किसी ने भी उस दिशा से ट्रेवल नहीं किया है और वो नहीं जानते कि वहाँ उनके सामने कैसे खत्रे आने वाले हैं अलवेरो भी कहता है कि ये तो सुसाइट करने के बराबर है लेकिन मैजलीन पर भरोसा करके सेलर्स उसका साथ देने को तयार हो जाते हैं अलवेरो को ये बात बिलकुल पसंद नहीं आती और वो धमकी देता है कि जल्दी ही मैं तुमें एक अच्छा सबक सिखाऊंगा फिर वो याको नाम के एक जासूस को हायर करता है और कहता है कि मैजलीन के पास एक यूनिवर्सल मैप है और अगर तुम उसे चुरा लो तो मैं तुमें माला माल कर दूँगा तब ही वो एक बोर्ट को तेजी से बोर्ट की और आते वे देखते हैं और पता चलता है कि ये अलकैनो है इदर उदर टकराता हुआ वो किजी तरह बोर्ट को डेक तक ले आता है लेकिन देखता है कि रोयल सोलजर्स उसे अरेस्ट करने आए हैं अलकैनो ने रोयल बैंक से काफी सारा लोन लिया था लेकिन काम ना होने के कारण वो उसे रीपे नहीं कर पाया और इसके बदले वो उसकी बोर्ट चिनना चाहते हैं अलकैनो कहता है कि इस तरह तो मैं लोन कभी नहीं चुका पाऊंगा और तुमें मुझ पर थोड़ी दया दिखानी चाहिए लेकिन बैंक मैनेजर सोलजर्स से उसे भी अरेस्ट करने को कहता है अलकैनो ये सुनकर वहाँ से भाग जाता है और सोलजर्स उसे पकड़ने उसके पीछे लग जाते है तब एक लड़की उसे बताती है कि तुमें मैजलिंग की जर्नी के लिए साइन अप कर लेना चाहिए क्योंकि इससे सोलजर्स तुमें अरेस्ट नहीं कर पाएंगे और अलकैनो भी उसकी बात मान जाता है लेकिन वो एड़ोकेट उसे रेजिस्टर करने से मना कर देता है और कहता है कि तुम जैसा लापरवा इंसान इस मिशन पर नहीं जा सकता तब मैजलिन कहता है कि मैंने इस लड़के में कुछ खास देखा है और उसे अपने कंसेप्शन नाम के शिप पर काम पर रख लेता है जिसका कैप्टन जोन नाम का एक बुड़ा आदमी है सोलजर्स भी उसे अरेस्ट नहीं कर पाते और यहीं हम देखते हैं कि उस जासू श्यागो ने भी जरने को जोईन कर लिया है राग को वह अलवेरो से मिलने जाता है और उसे बताता है कि मैजलिन के अलावा मैप के बारे में कोई नहीं जानता और उन्हें शायद उसे जान से मारना होगा अलवेरो उसे कोई भी तरीका अपनाने को कहता है और खुद जल्दी से मालकू आइलेंड जाना चाहता है ताकि मैजलीन से पहले वहाँ पहुँच सके एक कारपेंटर उसे वोन करता है कि उसका शिप साइट से डैमेज हो चुका है लेकिन अलवेरो उसकी एक नहीं सुनता और मालकू आइलेंड के लिए निकल पड़ता है इधर मैजलीन भी अपने पांचो शिप लेकर अपनी जर्नी शुरू करता है और सीटी के लोग भी इसके लिए बहुत एकसाइटिड होते है रात को मैजलीन कैप्टेंस के एक मिटिंग बुलाता है और उन्हें समझाता है कि जर्नी में हम एक दूसरे का साथ देना होगा और तब ही हम इस मुश्किल रास्ते को पार कर सकते है जोन यहाँ उससे उस मैप के बारे में पूछता है और कहता है कि कैप्टेंस होने के नाते हमें भी उसे देखने का पूरा हक है लेकिन मैजलीन इससे इंकार कर देता है क्योंकि उसे डर है कि इसमें मैप के चोरी होने का खत्रा है और इसलिए उसका शिप आगे रहकर बाके शिप्स को लीट करने वाला है कैप्टेन्स को लगता है कि कहीं रात को उनके शिप्स बेटक ना जाए और तब मैजलीन आइडिया देता है कि हर रात वो अपने शिप्स पर एक लाल टैन लगाएगा और बाकि शिप्स भी ऐसा ही करेंगे ताकि पीछे वाले शिप्स उन्हें असानी से फोलो कर सके वो उन्हें कुद पर विश्वास रखने को कहता है लेकिन हम देखते हैं कि जॉन को इसे बिलकुस सैटिसफेक्शन नहीं हुआ इसी तरह वो मैजलीन को फोलो करते हुए आगे बढ़ने लगते हैं और जॉन गुसे में अलकैनो को नाइट शिप्स पर लगा देता है पांच दिन ऐसी ही आगे बढ़ते हुए उनके शिप अचानक से एक तुफान में फस जाते हैं और अलकैनो को लगता है कि ये अपनी स्किल्स दिखाने का अच्छा मोका है वो तेजी से अपने शिप को आगे के और ले जाने लगता है और ये देखकर जॉन को बहुत गुसा आता है तब अलकैनो उने दिखाता है कि सामने उने जमीन नजर आ रही है और मैजलीन समझ जाता है कि ये साउथ अमेरिका का ब्राजिल देश है फिर बोट लेकर वो जमीन के और जाते हैं ताकि आने वाली जरने के लिए खाना पानी इकठा कर सकें और यहां उनका सामना एक कबीले से होता है कबीले वाले भी पहले तो उने देखकर चौक जाते हैं लेकिन फिर जल्दी ही उनमें दोस्ती हो जाती है और वो लोग आपस में काफी सारा ट्रेड करते हैं यहीं जों दूसरे कैप्टेंस को बढ़काने की कोशिश करता है कि मैजलिन खुद भी पोर्चुगल से है और कहीं ऐसा ना हो कि वो हमें किसी ट्रैप में फसादे वो मैजलिन से उस मैप को अपने कबजे में लेने को कहता है लेकिन बाकी कैप्टेंस को लगता है कि उन्हें जल्दबाजी नहीं करने चाहिए और वो इस बारे में और सोचने को कहते हैं यागो भी छुपकर उनकी बाते सुन लेता है और उसे लगता है कि इन में फूट डाल कर ही मैं उस मैप को हासिल कर सकता हूँ वहाँ से निकल कर वो साउट की और जाने लगते हैं लेकिन गर्मी का मोसम होने के बावजू समूंदर में ठंड और फोक बढ़ती जा रही है उन्हें ये बात कुछ समझ नहीं आती और तब अलकैनो बताता है कि हमने जरूर एक्वेटर को पार कर लिया है और इसी लिए मोसम बदल गए हैं थोड़ा आगे जाने पर उन्हें एक कैनाल नजर आती है और मैजलीन को लगता है कि ये शायद मालुको आइलेंड जाने का रस्ता है चेक करने के लिए वो एलकैनो की शिप को आगे भेजता है लेकिन वो देखते हैं कि ये कैनाल नहीं बलकि एक फ्रेश वोटर की रिवर है जोन ये न्यूस देने के लिए अलकैनो को मैजलीन के शिप पर भेजता है और खुद चूपकर दूसरे कैप्टन से बात करने जाता है अब बाकी कैप्टन्स को भी लगने लगा था कि मैजलीन शैदूने कलित रास्ते पर ले जा रहा है और वो सब प्लैन बनाते हैं कि सही टाइम आते ही वो सब वापस मुड़ जाएंगे आगे बढ़ते हुए हालत और भी गणने लगती है और वो देखते हैं कि समुंदर का पानी भी ठंड से जमने लगा है लगपक पांच महीने तक वो लोग महीं फसे रहते हैं और इसका अरसार उनके शरीर पर भी होने लगता है फिर फाइनली विंटर सीजन खतम हो जाता है और वो सब एक पार फिर अपनी जर्नी पर निकल पड़ते हैं जोन के सब्रकावान भी टूट जाता है और अपने कुछ लोगों को लेकर वो मैजलीन के शिप पर उसे बात करने जाता है वहाँ वो उसके साथियों को बंदी बना लेते हैं और कहते हैं कि अब इस शिप पर हमारा कबजा है मैजलीन को भी उनसे इस धोके की बिल्कुल उमीद नहीं थी लेकिन जोन उसकी एक नहीं सुनता और उसे भी अपना होस्टेज बना लेता है यागो को उसकी टेबल पर एक मैप दिखाई देता है लेकिन पता चलता है कि ये तो बाकियों के जैसा एक नॉर्मल मैप है और इसमें आगे जाने का कोई रास्ता नहीं लिखा जोन मैजलीन से असली मैप के बारे में पूछता है और वो बताता है कि वो रास्ता तो मेरे माइंड में छपा हुआ है और मैं अभी भी तुम्हें वहां तक ले जा सकता हूँ ये सुनकर जोन का गुस्सा और बढ़ जाता है और वो कहता है कि अब से मैं इस शिप का एड्मीरल हूँ और हम लोग अभी वापस सैवल सिटी जा रहे हैं तब एक कैप्टन उसे बताता है कि हम मैजलीन को जिन्दा नहीं छोड़ सकते क्योंकि सिटी के लोग इसे हीरो मानते हैं और ये सोचकर वो रास्ते में उसे मारने का प्लैन बनाते हैं तब ही लहरे उनके एक शिप को चट्टानों के पास ले जाती है और वो उनसे टकराकर डूप जाता है मैजलीन उन्हें समझाता है कि ये वक्त आपस में लडने का बिल्कुल नहीं है और उन्हें बस यहां से बाहर निकलने के बारे में सोचना चाहिए तब ही नेविगेटर को सामने एक और कनाल दिखाई देती है और मैजलीन समझ जाता है कि यहीं उनके बाहर जाने का रास्ता है वो बागे कैप्टन्स को भी खुद पर भरोसा रखने को कहता है लेकिन यागो उसकी बाद से बिल्कुल एगरी नहीं होता तब बल्कैनो उन्हें समझाता है कि मैजलीन ने हमें सेफ रखने का प्रोमिस किया था और वहीं हमें यहां से बाहर निकाल सकता है कुछ दूसरे कैप्टन्स भी उसकी बाद से अगरी होते हैं लेकिन जोन कहता है कि मैं अपना शिप लेकर वापस जा रहा हूँ तब सोल्जर्स बगावत के लिए उसी अरेस्ट कर लेते हैं और यह देखकर एक दूसरे कैप्टन अपने लोगों के साथ भाग जाता है मैजलीन भी उन्हें रोकने से मना कर देता है और कहता है कि वैसे भी हमें दो के बादो के कोई ज़रूरत नहीं है फिर सोल्जर्स उसे जोन के बारे में पूछते हैं जिस पर मैजलीन कहता है कि मैं कोई खून खराबन नहीं करना चाता और इसे भी एक बोट में डाल कर समूंदर में छोड़ दो और अगर यह लगी निकला तो अपने आप वापस घर पहुँच जाएगा वो लोग जोन को महीं छोड़ कर आगे बढ़ जाते हैं और वो इसके लिए उन्हें बहुत बद्धुआएं देता है फिर वो इस नई कैनाल को क्रोस करने लगते हैं और देखते हैं कि ये जगा शिप्स के लिए बिल्कुल सेफ नहीं है लेकिन इसके अलावा उनके पास कोई चारा नहीं होता रास्ते में उन्हें कहीं मुसीबतों का सामना करना पड़ता है लेकिन वो हार बिल्कुल नहीं मानते और चालिस दिन बाद फाइनली उस कैनाल को क्रोस कर लेते हैं खुला समुंदर देखकर उनमें फिर से जोशा जाता है और मैजलिन को भी लगता है कि अब शायर वो मालुक आइलेंड पहुचने वाले हैं लेकिन वो नहीं जानते कि वो सब इस वक पैसिफिकोशिन में है जहां हजारों किलो मीटर तक कोई जमीन नहीं है और लगबख 4 महीने ट्रेवल करने के बाद उनके खाने पीने का सारा समान खत्म हो जाता है बूग से परेशान वो लैदर और पेपर खाने लगते हैं और पीने के लिए भी गंदे पानी के अलावा कुछ नहीं बज़ता फिर एद दिन अचानक सामने उन्हें जमीन नजर आती है और उन्हें लगता है कि यह शायद वो मालुकव आइलेंड है वहां उनका सामने एक और कबीले से होता है जिनकी प्रिंसेस है समर नाम की एक लड़की और वो उने बताती है कि ये मालकू नहीं बलकि सीबू कबीले का इलाका है वो लोग भी उनकी बहुत खातिरदारी करते हैं और समर उने कहती है कि हम तुम्हें मालकू जाने के लिए गाइड प्रोवाइड करेंगे लेकिन बदले में तुम्हें हमारे दुश्मनों को एक सबक सिकhाना होगा याको को ये सुनकर एक आइडिया आता है और वो उनकी दुश्मन कबीले में जाकर पहले ही आने वाले खतरे से साथ़धान कर देता है इदर मैजलीन और उसके साथ ही उस कभीले पर अटैक करने आते हैं लेकिन याको का इशारा करते ही वहाँ अचानक उन पर हमला हो जाता है मैजलीन तुरन तुने वापस शिप की और जाने को कहता है लेकिन इससे पहले कि वो खुद महां से निकल पाए याको गन से उसके पैर पर हिट करता है और कैप्टेन के साथ बोट में वहां से निकल जाता है अलकैनो मैजलीन की मदद करने की कोशिश करता है लेकिन मैजलीन अपनी कैप दे कर उसे महां से भागने को कहता है तब ही वो समर को आते वे देखते हैं जो एलकेनो को बचाकर वापस ले जाती है और कबीले वाले मैजलीन को मार ढालते हैं। शीप पर आते ही वो यागों को अरेस्ट करा देता है और बाकी सेलर एलकेनो को ही अपना नया कैप्टन चुन लेते हैं। वो मैजलीन के मिशन को पूरा करने की कसम खाता है और बजे हुए दोनों शिप लेकर वो आगे बढ़ने लगते हैं जहां रास्ता दिखाने में समर उनकी मदद करेगी। फिर वो जल्द ही मालको आईलेंड पहुँच जाते हैं जो देखने में बहुत ही सुन्दर और हरा भरा था वहां वो किंग को अपनी लाई हुई चीज़े गिफ्ट करते हैं और वो भी उनके साथ ट्रेड करने को तयार हो जाता है आगे हम उने अपने लिए मसाले खरीदते ह तबी एक सेलरल केनो को बताता है कि पोर्चुगर वाले मालकों को अपना इलागा मानते है और कभी यहां आकर तुम्हें अरेस्ट कर सकते हैं एलकेनो शिपको टेजी से लौट करने को कहता है और बताता है कि इस बार हम नौर्मल रूट से वापस जाएंगे ताकि जल्दी से वापस अपनी city तक पहुंच सकें समर अलकैनो को अपने साथ रुखने को कहती है लेकिन वो बताता है कि मुझे मैजलीन के सपने को पूरा करना है और अपने साथियों को वापस उनके घर तक ले जाना है समर गुस्से में वहां से चली जाती है और अलकैनो को समझ नहीं आत और हम यहाँ शिप और तुम्हारे लोगों का पूरा ध्यान रखेंगे ये सुनकर अलकैनो अपने लोगों से चल्दी करने को कहता है और तभी वो देखता है कि समर भागते वे यहीं आ रही है वो अलकैनो को केप ओफ स्टॉम से साफधान रहने को कहती है और उससे प्रोमिस लेती है कि काम खतम होते ही वो वापस आ जाएगा अगले कुछ महीनों तक वो इसी तरह ट्रेवल करते हैं और फिर एक दिन उनका सामना उस केप ओफ स्टॉम से होता है वो देखते हैं कि यहाँ पानी की गेराई बहुत कम है और उसे समर की वोर्निंग याद आती है कि उने शिप को किनारे से दूर रखना है वो किसी तरह शिप को किनारे से दूर ले जाते हैं लेकिन वहाँ उनका सामना हजारों फूट उची लहरों से होता है किसमत इस बार भी अलकैनों का पूरा साथ देती है और वो लोग उस कैनाल से सही सलामत बहार निकलाते हैं उनका अगला स्टॉप है केफ वर्डे नाम का आइलेंड जहां से वो अपने खाने पीने का समान लेने वाले हैं लेकिन एक सेलर बताता है कि ये जगा भी पोर्चुगल के अंडर है और हमें यहां साफधान रहना होगा वो लोग वहां के गवर्णर से जूट बोलते हैं कि हम तो बस यहां से गुजर रहे थे और तुफान के कारण हमारा सारा समान खराब हो गया इदर यागो चलाकी से खुद को पहा निकाल लेता है और उन्हें बताता है कि ये लोग मालकु आइलेंड से मसाले लेकर आए हैं ये सुनका गवर्णर उन सब को पकड़ने का ओर्डर देता है और अलकैन और उसके साथी बचकर भागने लगते हैं उनका पीछा करते हुए अलवेरो भी केव वड़े पहुच जाता है और कहता है कि अब मैं इन्हें यहां से नहीं निकलने दूँगा वो लोग उन पर अपनी कैनन से अटेक करते हैं और गवर्णर भी अपने शिप से उन्हें घेर लेता है अलकेनो किसी तरह गवर्णर के शिप को मात दे देता है और उधर यागो भी बचकर अलवेरो के पास आजाता है जल्दी हैं अलकेनो और अलवेरो के शिप मामने सामने आ जाते हैं और उनके लोगों के पीच लड़ाई शुरू हो जाती है तब ही अलकैनो की नजर अलवेरो के शिप के क्रैक पर पड़ती है और वो ऐसी जगा बना हुआ है जहां जादाता शिप अपना गन पाउडर स्टोर करते हैं उसका आदमी अपनी कैनन से उस जगा को टारगेट करता है और उससे हुए दमाके से अलवेरो का शिप डूबने लगता है अलवेरो के लोग अपनी चान बचाने में लग जाते हैं और अलकैनो अपने साथियों के साथ महां से निकल जाता है जल्दी ही वो लोग सैविल सीटी के करीब पहुँच जाते हैं और अलकैनो वो इंसान बन जाता है जिसने समुंदर के रास्ते अर्फ का पूरा चक्कर लगाया है। लोग भी उन्हें वापस देखकर बहुत एक्साइटीड होते हैं और इसी के साथ हमारी ये मूवी खत्म हो जाती है। तो दोस्टों अगर आपको इन मूवी पसंद आई हो तो प्लीज हमें लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।